प्रतिवर्ष की भांती दीपावली के महान पर्व पर समाजवादी घर-घर दीपोत्सव का हुआ शुभारंब गरीबों के घर भी जलेंगे दीप, गरीबों के बच्चे भी मनाएंगे दिवाली दीपावली के पर्व पर गरीब लोगों के घरों को रोशन करने के लिए समाजवादी संस्कृतिक प्रकोष्ट के प्रदेश सचिव दिव्यांग पंडित समर्जीत ने बीकापुर विधान सभाक शेत्र के पिपरी जलालपुर निशाद बस्ती में पहुँचकर लोगों को कोहली, दियाली, वचूडा, लईया तथा चिरया वाली मिठाई और दीपक का तेल आदिसामगरी का वितरन करते हुए पंडित समर्जीत ने कहा हमारे प्रभु राम सबसे पहले दीपक अपने प्रजा के घरों में जलवाने का काम करते थे आज उन्ही का अनुसरन करते हुए गरीबों के घरों को रोशन करने के लिए गाउग गाउग पहुँचकर दीपोत्सव सामगरी लोगों को दी जा रही है हमारे सपा, राष्ट्री, अध्यक्ष, आदरणी, अखिलेश, भैया जी का भी निर्देश है कि गरीबों के घर भी जलेंगे दीप, गरीबों के बच्चे भी मनाएंगे दिवाली इसी उद्देश को लेकर जहां जहां गरीब परिवारों को दीपोत्सव मनाने में दिक्कदा रही है तदकाल वहां पहुँचकर दीपोत्सव सामगरी देने का काम कर रहे हैं तथा यह कार्यक्रम दीपोत्सव तक लगातार जारी रहेगा सपा का उद्देश है गरीब लोगों के जीवन में सदैव मुस्कान वखुश हाली बनी रहे कार्यक्रम में सुमन देवी, जनक ललिता देवी, शांती देवी, पूनम, नीलम, पुश्पा, कुमकुम, मीरा देवी, संतोष कुमारी प्रभूर राम की नगरी में आज हम समाजबादी घरगर दिपोस्तो मनाने का काम कर रहे हैं क्योंकि प्रभूर राम के आदर्सों पे चल कर सबसे पहले प्रभू अपनी परजा को सदयों खुश रखते थे और उनको सम्मान देने का काम करते थे, सबसे पहले दिपक वह अपने जन्ता के बीच जलवाने का काम करते थे आज उसी को आदर्समान कर हम प्रभूर राम की नगरी अज्या में समाजबादी घरगर दिपोस्तों गाउगाउग मनाने का कायक्रम चालू कर दिया है कायक्रम हमारान वरत चल्ता